Hello friends, good morning. मेरा नाम है Jaideep chaudhary और आपका इस एग्जाम स्टेशन चैनल पर फिर से स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस मिलते रहे, जो भी वीडियो अपलोड होते रहे, जिससे आपकी कोई भी स्टडी में बाधा ना आए। ठीक है, तो दोस्तों अपन कितनी यूनिट कर चुके हैं? तो अपन तीन यूनिट कर चुके हैं। कौन कौन सी अपन कर चुके हैं? ऐसा यूनिट एंड मेजरमेंट, ठीक है, वो मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। उसके बाद अपन ने किया था ऑप्टिक्स, रे ऑप्टिक्स, ठीक है ना। रे ऑप्टिक्स में अपन ने लाइट और सब कुछ पढ़े थे। उसके बाद अपन ने पढ़ा था साउंड, और साउंड का लेक्चर कल कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, तो दोस्तों आज अपन पढ़ेंगे सबसे इम्पोर्टेंट और कुछ बेसिक क्वेश्चन जिसमें से आते हैं, जैसे मान लो कोई छोटा मोटा न्यूमेरिकल पूछ लेते हैं, जो बेसिक आपको पता होना चाहिए, कोई डेफिनेशन आ जाती है कभी कभी, और वो टॉपिक है मोशन। ठीक है ना, तो आज अपन पढ़ेंगे मोशन के बारे में। चलें तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मोशन होता क्या है। ठीक है ना, तो कुछ एक लोग होंगे जो स्पेसिफिक डेफिनेशन देंगे, ठीक है ना, मोशन की, और वो डेफिनेशन क्या होगी? When the accelerated object with certain velocity in certain time interval and makes change in position is known as motion. तो दोस्तों ये तो हो गई आपकी किताबी वाली बात है, ठीक है, ये आपकी किताब की लैंग्वेज हो गई। अब मैं आपको बताऊंगा कि असली मोशन में मतलब जो बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे मोशन होता क्या है, ठीक है ना। तो ध्यान से बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखिए, मस्त मज़ा आने वाला है आज। ठीक है, तो दोस्तों मोशन क्या होता है? The motion is the object, the motion is the change in the position of an object with respect to its surrounding in the given time interval. कैसे कि भाई किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज करी किसी सर्टेन टाइम इंटरवल में, ठीक है ना। मैं कहता हूँ कि कोई रेफरेंस पॉइंट ले लेते हैं, मैं कह रहा हूँ कि कोई ऑब्जेक्ट लिया अपन ने यहाँ पे, ठीक है ना। अब इस ऑब्जेक्ट ने आगे बढ़ा या फिर कोई कितना पॉइंट कवर किया, अगर ये यहाँ बढ़ा, ये एक मीटर कवर किया, ये यहाँ बढ़ा, ये दो मीटर कवर किया, कितने में? तीन सेकंड में, यानी कोई स्पीड इसने अटेंड की है, ठीक है ना। तो स्पीड क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है ना। तो क्या लिखा है? Change in position of object with respect to in surrounding in a given time interval. तो कह रहा हूँ कुछ डिस्टेंस ट्रेवल की है इसने किसी टाइम इंटरवल में, और इसने कोई स्पीड अटेंड कर ली बॉडी ने, यानी कोई एक्सीलरेशन लिया है खुद के अंदर, तो उसको आप कहेंगे Motion, ठीक है ना। किताबी भाषा को समझने के लिए बेसिक तरीके से कोई समझाए तो सबसे बेस्ट है, ठीक है ना। आपको पूछे, आप आपसे अगर मैं आपसे पूछूँ Motion क्या होता है, तो स्पेसिफिक डेफिनेशन कोई नहीं दे पाएगा। कोई कहेगा कि भाई Motion चाल को Motion कहते हैं, कोई कहेगा गति को Motion कहते हैं, कोई किसी को Motion कहेगा, ठीक है ना। तो Motion के बारे में ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सी भाषा है कि कोई change in position with respect to time is known as Motion, ठीक है। और क्या कह सकते हैं आप, the Motion, अच्छा हाँ, जो Motion होता है या फिर कोई स्टेडी स्टेट होती है, इसको आप डिटरमाइन कैसे करते हैं? पॉइंट ऑफ रेफरेंस, कि भाई कोई चीज़ खड़ी है या कोई चीज़ चली है, Motion में आई या नहीं आई, उसको आप कैसे डिफाइन करेंगे? कोई पॉइंट ऑफ रेफरेंस से ही ना। भाई बिल्कुल बेसिक सी बात करें, ये पॉइंट यहाँ है और एक घंटे बाद भी ये पॉइंट यहीं रहा, तो क्या बॉडी ने Motion किया? नहीं। तो सिंपल सी चीज़ है भाई, कोई पॉइंट ऑफ रेफरेंस आप बता सकते हैं बॉडी Motion में आई कि नहीं आई, ठीक है ना। तो ये चीज़ होती है Motion, ठीक है। अच्छा फिर अपन बात करें Motion कितने टाइप के होते हैं। बेसिकली Motion होते हैं चार टाइप के। एक तो होता है ट्रांजेसली ट्रांस ट्रांसलेटरी Motion, फिर होता है रोटेशनरी Motion, ये सर्कुलर Motion भी बोल सकते हैं आप उसको। फिर एक होता है ऑसिलेटरी Motion, या फिर आप उसको वाइब्रेटरी Motion बोल सकते हैं, ठीक है ना। फिर चौथा होता है रैंडम Motion. तो अपन बात अब देखते हैं अपन ये Motion किस किस टाइप के होते हैं, ये क्या क्या कहते हैं। अच्छा फिर पहले पढ़ते हैं अपन ट्रांसलेटरी Motion. ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, क्या लिखा हुआ है, Motion in which all the point of moving body move uniformly in, actually में इसमें लिखा हुआ है कि कोई भी जैसे Motion होता है, motion in which all the point of a moving body move uniformly in straight line. कहना चाहता है कि भाई, या फिर मूविंग बोल दो, या फिर बोल दो shifting of all the body, या फिर ऐसे बोल दो shifting of body from one point to another, shifting of body from one point to another. अब ये, ये कैसे भी हो सकता है, ये ऐसे भी हो सकता है, ये ऐसे भी हो सकता है, ये ऐसे भी हो सकता है, which can be linear और नॉन लीनियर। समझ गए? ये पॉइंट यहाँ ऐड कर लीजिएगा, which can be linear and non linear, ठीक है ना। तो अब इसका एग्जांपल, सबसे बेस्ट एग्जांपल तो रहता है रेक्टिलीनियर Motion, जिसको बोलते हैं आप। रेक्टिलीनियर Motion क्या है? जब Motion जो स्ट्रेट लाइन में हो, कोई भी बॉडी स्ट्रेट लाइन में चलेगी ना, उसको आप रेक्टिलीनियर Motion कहेंगे। लिख लीजिएगा आप रेक्टिलीनियर।
ठीक है। और इसका एग्जांपल होता है कि जो Motion ऑफ बॉल होता है, अच्छा मैं बताऊँ, आपने बॉल फेंकी, ठीक है ना, तो आपने ट्रेजेक्ट्री का एग्जांपल सुना होगा। ट्रेजेक्ट्री होती है ना, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री जब आप निकालते हैं, ये प्रोजेक्टाइल Motion ये होता है। ये हो गई एक Motion यहाँ से इसने यहाँ पर या फिर यहाँ पर तक ट्रेवल कर ली, तो ये हो गई यहाँ इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पहुँची, ठीक है ना, यानी ये हो गया वाई एक्सिस और ये हो गई एक्स एक्सिस, ठीक है, यानी ये हॉरिजॉन्टल और ये वर्टिकल। तो ये भी इसका बेस्ट एग्जांपल है, इसका ये भी एग्जांपल लिख सकते हैं आप ट्रांसलेटरी Motion का, प्रोजेक्टाइल Motion, ठीक है ना। तो ये अपन ने पढ़ा प्रोजेक्टाइल Motion के बारे में। चलिए आगे अब अपन बात करते हैं रोटेशनल और सर्कुलर Motion, जो अपना सेकंड है, सेकंड टाइप का Motion है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, a motion of a rigid body. अच्छा, रिजिड बॉडी क्या होता है कि कोई भी बॉडी होती है, ठीक है ना, तो उसका एक टाइम के अंदर, जैसे मान लो किसी टी टाइम की बात करूं तो इस टाइम के अंदर इसका पूरा जो मतलब बॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है ना, वो हमेशा एक फिक्स सेम रहना चाहिए, ठीक ना, कोई डिफॉर्मेशन नहीं आना चाहिए, कोई चेंज नहीं आना चाहिए, इसको अपन कहते हैं रिजिड बॉडी, ठीक है ना। या फिर कठोर शरीर भी कह सकते हैं। कठोर शरीर क्या होता है, मैं बात करूँ आयरन की, तो एक टी टाइम के बारे में बात करें तो वो एक टाइम में फिक्स रहता है ना, तो एक रिजिड बॉडी हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये होती है रिजिड बॉडी। अच्छा, क्या लिखा हुआ है, the motion of a rigid body which take place in such a way that all the particle move in circle about an axis with a common angular velocity. तो ये कह रहा है कि कोई भी अगर पार्टिकल है वो किसी एक फिक्स एक्सिस की बात कर रहे हैं, जैसे ये एक्सिस हो गई, ठीक है ना, और ये पार्टिकल हो गया, ये किसी फिक्स एक्सिस के साथ अगर ये सर्कुलर Motion करने लग जाए ना, ठीक है ना, तो इसको आप कहेंगे रोटेशनल Motion. अच्छा, रोटेशनल Motion के बेस्ट एग्जांपल कौन कौन से होते हैं? सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है इलेक्ट्रॉन्स और बीच में होता है न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन, ठीक है। वो नाभिकरण कहते हैं ना शायद, जिसको मैं एक्चुअल में पूरी तरह से पता नहीं हिंदी में, लेकिन शायद यही होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो रोटेशनरी Motion करते हैं, ठीक है। और नीचे देखो ये सर्कुलर ट्रैक है, ये फिक्स एक्सिस हो गई, इसके चारों तरफ ये बंदा चक्कर काटेगा, कोई रन करेगा तो ये रोटेशनल Motion हो गया। अच्छा, और क्या होता है रोटेशनल Motion में? सबसे बेस्ट एग्जांपल है यूनिवर्स के अंदर, और वो है सन और ये अर्थ और जो भी इसके जितने भी प्लैनेट्स है अलग, ठीक है ना, वो सब चक्कर काटते हैं चारों तरफ सन के, ठीक है ना। तो ये हो गया बेस्ट एग्जांपल रोटेशनल Motion के। I hope आपको समझ में आया होगा। अच्छा, इसमें और क्या लिखा हुआ है, the rotation of a particle about a fix point in a space.
तो rotation of particle about a fix point, यानी कोई फिक्स पॉइंट हो गया और उसके चारों तरफ कोई ऐसे जा रहा है तो वो हो गया रोटेशनल Motion. अच्छा, वो आपने वो भी पढ़ा होगा, सबसे बेस्ट एनसीईआरटी का सबसे बेस्ट एग्जांपल है कि जिसमें एक लड़का है, इसने क्या किया, सबसे पहले एक यहाँ पर रस्सी ली और उसको और उसके तो पत्थर बांधा, ठीक है, और उसको गोल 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 घुमाया, ठीक है ना। तो उसमें याद हो तो आपको एक, उसमें क्या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी लगता है, जिसको आप एफ इक्वल्स टू क्या बोलते हो, M V square upon R, याद आया ना। तो ये भी रोटेशनल Motion का एग्जाम्पल है, ठीक है। फिर अपना आता है तीसरा ऑसिलेटरी Motion. तो राजा ये क्या होता है? तो ऑसिलेटरी Motion ये होता है कि a motion repeating itself is refer to a oscillate up as a periodic और ऑसिलेटरी Motion, ठीक है ना। मतलब ये, ये लाइन क्या कहना चाहती है कि कोई, मैं मेरी भाषा में बताता हूँ, ठीक है। When a body moving around to and fro in a mean position, मतलब ये इसकी मीन पोजीशन हो गई, इस मीन पोजीशन के इधर और इधर ये रोटेशन मारती रहती है, ठीक है ना। ये पॉइंट ऑफ सस्पेंशन तो ये हो गया भाई, इसको यहाँ से लटका दिया, कोई पेंडुलम होता है। या फिर आपके और भी एग्जांपल लिख देता हूँ मैं, जैसे एग्जांपल होते हैं इसके स्विंग, अच्छा एस एच एम होता है सिंपल हार्मोनिक Motion, ठीक है ना, ये इसके कुछ एक बेस्ट एग्जांपल है। अब जैसे एक, एक वो क्लॉक भी आती है कोई कोई, तो उस क्लॉक में भी नीचे जो वो लगा रहता है ना बॉल टाइप, तो वो एस एच एम करता है। वो एक्चुअली ये करता है कि वो एक सेकेंड में या फिर एक मिनट में वो साठ बार इधर उधर होता है, यानी तीस बार तो होगा इधर और तीस बार होगा इधर, ठीक है ना। तो वो एस एच एम करता है, सिंपल हार्मोनिक Motion, हार्मोनिक मतलब रिपीटेशन, ठीक है ना दोस्तों। तो ये फिर आप वाइब्रेशन का भी कह सकते हैं, वाइब्रेशन भी इसका बेस्ट एग्जांपल है। वाइब्रेशन में क्या होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, या फिर पार्टिकल के बारे में क्या होता है, ये अपन ने वो पढ़ा भी था कल कि भाई ट्रांसवर्स होती है, तो उसमें पार्टिकल ट्रांसवर्स में क्या होता है, पार्टिकल 90 डिग्री बनाता है डायरेक्शन ऑफ लाइन के, ठीक है ना, यानी अप एंड डाउन होता है, ये वाइब्रेशन हो रहा है इसका, ठीक है ना। तो ये इसका ऑसिलेटरी एग्जाम्पल है, ठीक है ना, मतलब repetition of object from its mean position, ठीक है ना। तो ये हो गया ऑसिलेटरी एग्जाम्पल। चलें आगे, फिर अपना चौथा होता है रैंडम Motion. अच्छा, रैंडम Motion क्या होता है कि किसी कोई भी Motion जिसको कोई डायरेक्शन का कोई फ़र्क ही नहीं पड़े, ठीक है ना। अच्छा, मैं बात करूँ ट्रांसलेटरी Motion की, फिर पढ़ा था अपन ने, तो ट्रांसलेटरी Motion में क्या हो रहा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ गई, ठीक है ना, तो इसने एक पाथ बनाया, ये यहाँ से यहाँ गई, ठीक है ना। अब ऐसा तो अब ये Motion को तो आप ट्रांसलेटरी कहते होगे, अब ये Motion यूँ ही हो जाएगा तो इस Motion को आप ट्रांसलेटरी नहीं कह सकते ना, ठीक है ना। तो ये ऐसा Motion है, random motion is a motion in which an object doesn't go in straight line manner, the object move in a zigzag manner, ठीक है ना। समझ गए बात को भाई, ना वो स्ट्रेट लाइन जाता है ना वो कर्व बनाता है, वो सीधा कोई ऐसे रैंडम Motion करता रहता है। अच्छा, रैंडम Motion के एग्जांपल आपको बता दूं, आपने इलेवेंथ के अंदर एक वो पढ़ी होगी, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, ठीक है ना। तो उसमें सबसे पहले एक डेरिवेशन आता है जिसमें क्या होता है कि कोई भी गैस पार्टिकल होते हैं एक बंद रूम में, तो उसमें काइनेटिक एनर्जी होती है, तो कैसे वो रैंडम Motion करते हैं, ठीक है ना। तो के टी जी का इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है रैंडम Motion, ठीक है। अच्छा, this is called random Motion. समझ गए बात को, रैंडम Motion क्या होता है। अच्छा, एक फुटबॉल जो Motion करती है, कभी कभी लात मारते हो ग्राउंड में, तो आप कभी देखना वो कभी यूँ चली जाएगी, कोई कैसे मारता कोई कैसे मारता, तो वो फुटबॉल का Motion भी एक रैंडम Motion ही हो सकता है, ठीक है ना। अच्छा, और क्या होता है, चलें आगे फिर अपन बात। अच्छा, फिर आता है अपने बीच में कि अपन को जब अपन Motion पढ़ रहे हैं तो अपन को बहुत सी चीज़ें सीखनी पड़ेगी, ठीक है। अब बहुत सी चीज़ों में क्या क्या आता है, जैसे मैं बात करूँ डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट। एक्चुअल में क्या होता है कि ये जो मैं खुद एक स्टूडेंट रहा था, जब मुझे भी पता है कि जो आज के बच्चों में रहता है कि होता क्या है कि टीचर आके उनको डेफिनेशन रटा के चले जाते हैं, लेकिन उनको वो ये नहीं बताते कि हो क्या रहा है, ये होता क्या है, इससे ऐसा अपन को करना क्या है, ठीक है ना। तो आपको मैं बिल्कुल क्लियर करूँगा, तो बस ध्यान से सुनिएगा, मेरा बस इतना ही रिक्वेस्ट है, ठीक है ना। तो आज अपन बात करेंगे सारे जो भी और डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी, एसेलरेशन, सच में कभी कोई आपको कन्फ्यूज़न होगा ही नहीं, बस ध्यान से बने रहेगा। चलो सबसे पहले पढ़ते हैं अपन डिस्टेंस, दूरी। किसी भी दिशा के संबंध में के बिना किसी वस्तु की कुल गति होती है। मतलब distance is a total movement of an object without any regard to direction. दूरी क्या होती है कि मैं बात करूं दूरी की, ये कोई पार्टिकल यहाँ से यहाँ गया, ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ आया, और ये पार्टिकल मैं कह रहा हूँ इसने वापस सेम पाथ फॉलो कर लिया, या फिर इसने कोई आगे भी चला गया, ठीक है ना, या तो ये इधर चला गया या इसने वापस सेम पाथ फॉलो कर लिया, तो डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव रहेगी, ठीक है। समझ गए बात को क्या बोल रहा हूँ मैं, कि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव रहेगी, क्योंकि जो टोटल लेंथ निकालते हैं अपन, टोटल लेंथ यहाँ से यहाँ गई और यहाँ से यहाँ गई, ठीक है ना, तो टोटल मूवमेंट या फिर टोटल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट निकालते हैं अपन इसके। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, पाथ डिपेंडेंट होता है, of course yes it is a path dependent. ये क्वेश्चन एसएससी सीपीओ का है दोस्तों। इस distance is a path dependent, नहीं फिर ऐसा पूछा था कि पाथ डिपेंडेंट कौन होता है, या डिस्टेंस होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, और पता नहीं एसेलरेशन, और एक ऑप्शन ऐसा टेढ़ा ही था, डिस्टेंस का ही कोई ऑप्शन था। तो ये होता है पाथ डिपेंडेंट होता है डिस्टेंस। तो जो मैं छोटे-छोटे पॉइंट बता रहा हूँ आप उन्हीं को ही ध्यान दीजिएगा, यही क्वेश्चन बनते हैं। और आपको लगता है आपको डिस्टेंस आता है, लेकिन आप आगे जाके गलत करके आते हो, ठीक है ना। अच्छा, डिस्टेंस की यूनिट क्या होगी आपको दोस्तों, क्या है डिस्टेंस, क्या होता है, एक लेंथ हो गई ना, मेजरमेंट, याद है ऐसा यूनिट पढ़ाया था मैंने आपको सबसे पहले। तो डिस्टेंस क्या क्या हो सकती है? डिस्टेंस मीटर में हो सकती है, सेंटीमीटर में हो सकती है, या किलोमीटर में हो सकती है, नो डाउट, ठीक है ना। तो यूनिट इसकी हो गई। अच्छा, इसकी डायमेंशन क्या होगी? एल वन, ठीक है ना, ये इसकी डायमेंशन होगी। इसको डिनोट अपन कैसे भी कर सकते हो, वैसे बेसिकली डी से करते हैं अपन, ठीक है। तो ये तो अपने डिस्टेंस आई होप समझ में आया होगा आपको। डिस्टेंस वो होती है जो पाथ डिपेंडेंट होती है और उसकी टोटल लेंथ लेते हैं, भले वो किसी भी डायरेक्शन में जाए, इनिशियल से फाइनल पॉइंट, इनिशियल से भाई इनिशियल यहाँ से चालू हुई, ये वापस रिपीट हो गई, यहाँ आ गई, तो टोटल लेंथ लेंगे इसकी, ठीक है ना, वन पॉइंट मतलब इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट के बीच की डिस्टेंस, ठीक है। चलो आगे फिर अपन बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट की। तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? अच्छा, पहले इसको डिनोट करते हैं अपन एक्स से, ये सबसे पहले बीमारी ये ख़त्म करें डिनोशन वाली। फिर अपन बात करें डिस्प्लेसमेंट होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा। If an object move relative to a reference frame, for example, मतलब क्या लिखा है कि कोई भी रेफरेंस फ्रेम में जाए, यानी रेफरेंस फ्रेम में कोई भी ऑब्जेक्ट अगर घूमती है ना तो वो डायरेक्शन डिपेंडेंट होती है, ठीक है ना। तो डायरेक्शन डिपेंडेंट कैसे? अच्छा, कि मतलब जैसे यहाँ से गई है, अब डायरेक्शन डिपेंडेंट कैसे, एक ये तो यहाँ गई, ठीक है, और यहाँ से वापस आ गई, तो ये इसकी टोटल लेंथ नहीं लेंगे, इसके अंदर देखेंगे कि ये कित कहाँ गई और कहाँ पे आई वापस, यानी इसके जो इनिशियल और फाइनल पॉइंट है, ये यहाँ से यहाँ पर कोई फाइनल पॉइंट है वो यहाँ पर गया, अगर वो आगे गया तो डिस्प्लेस डिस्टेंस मतलब डिस्प्लेसमेंट जुड़ जाएगा, और अगर इसी पॉइंट से लौट के वापस इसी पॉइंट पे आ गया तो डिस्प्लेसमेंट माइनस हो जाएगा। तो दोस्तों ये एक्चुअली होता क्या है, इसकी एक और डेफिनेशन होती है कि कोई भी minimum straight length of a path from initial to final point, ठीक है ना। कैसे मिनिमम लेंथ कैसे, ये यूँ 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 जाके ये यूँ आया, ठीक है ना, तो ये वापस ये यहाँ पर आके रुक गया, तो ये तो इसने तो ऐसे ये लॉन्ग राइड ट्रेवल की है, लेकिन मिनिमम स्ट्रेट लाइन क्या होगी इसकी, ये, ठीक है ना, ये ए पॉइंट और ये बी पॉइंट यहाँ पे, तो इसको आप कहेंगे डिस्प्लेसमेंट। या फिर सर्कल के मामले में बात करूँ मैं, देखो ये सर्कल है पूरा, ठीक है ना, तो अगर अपन बात करें इसकी डिस्प्लेसमेंट की, तो इसका मिनिमम स्ट्रेट लाइन क्या हो सकता है सर्कल का, ये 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 मिनिमम स्ट्रेट लाइन होती है, ठीक है ना, ये इसकी डेफिनेशन है, लिख लीजिएगा।
Minimum straight line of path from initial to final. लिख लीजिएगा ये आप, बहुत तगड़ी चीज़ है, सच बता रहा हूँ। सर्कल के बारे में बता ही चुका हूँ आपको मैं। सर्कल का डायमीटर होता है वो उसका डिस्प्लेसमेंट कहलाता है, ठीक है ना। अच्छा, एक चीज़ उसमें इसमें आप, आपसे बात की है रेफरेंस फ्रेम की। रेफरेंस फ्रेम में अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जैसे होता है, मैं बात करूँ रेफरेंस फ्रेम की, रेफरेंस फ्रेम में कहते कोई रेफरेंस लेते हैं अपन, ठीक है ना। मैं कह दूँगा अगर मान लीजिए ये पॉइंट मैंने रेफरेंस ले लिया, ठीक है ना। अच्छा, इस ऑब्जेक्ट की अगर इधर गई तो पॉजिटिव, ठीक है ना, और इसी पे वापस बात लौट के वापस इधर आ गई, या फिर इधर और नीचे चली गई तो नेगेटिव हो गया डिस्प्लेसमेंट। तो किससे क्या पता पड़ा आपको कि डिस्टेंस जो होता है हमेशा पॉजिटिव रहता है और डिस्प्लेसमेंट हो सकता है पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है और ज़ीरो भी हो सकता है, ठीक है। अच्छा, जब अपन बात करें कि अगर ये पॉजिटिव और नेगेटिव और ज़ीरो सब हो सकता है तो कौन सी क्वांटिटी होगी, तो दोस्तों ये होगी वेक्टर क्वांटिटी। अच्छा, डिस्टेंस कौन सी होगी, स्केलर। अब समझ में आया ना आपको, कोई भी ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है ना। जब वो डिस्टेंस की, जब मान लो ये जैसे कोई पार्टिकल ने यहाँ से यहाँ तक यहाँ तक डिस्टेंस ट्रेवल की, जिसका मिनिमम शॉर्ट स्ट्रेट लाइन क्या होगी, ये इसकी मिनिमम स्ट्रेट लाइन वो डिस्प्लेसमेंट कहलाएगी, ठीक है ना। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही होता है, ठीक है। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। फिर अगर अपन बात करें स्पीड और वेलोसिटी की, तो दोस्तों आधे लोगों को भी इसमें भी कंफ्यूज होता है। जैसे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट मैंने क्लियर किया, तो दोस्तों अपन ये भी क्लियर करेंगे, ठीक है। तो स्पीड क्या होती है, the distance covered by a moving object in a unit time is called as speed. मतलब कोई भी डिस्टेंस कवर की है इन अ यूनिट टाइम, या फिर आप कह सकते हो rate of distance travel in a unit time. कैसे, तो स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी ये स्केलर क्वांटिटी है तो स्पीड कैसी होगी दोस्तों, मैं आपको तो बता चुका हूँ स्केलर और वेक्टर पहचानने का, गलत नहीं होना चाहिए ये भी। तो ये स्केलर है, डिस्टेंस स्केलर है और टाइम स्केलर है, तो ये ये कैसी होगी, तो ये भी स्केलर होगी। सबसे पहली बात तो अपनी स्पीड स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है ना। फिर अपन इसकी बात करें यूनिट की, तो ये होगी मीटर और ये होगी सेकंड, यानी M zero L one T minus one, ठीक है ना। ये होगी इसकी यूनिट, सॉरी डायमेंशन हो गया ये इसका, ठीक है। फिर अगर अपन बात करते हैं इसकी फॉर्मूले की, तो इसका फॉर्मूला होता है speed equals to distance upon time. अच्छा, स्पीड अगर स्केलर क्वांटिटी है तो हमेशा स्पीड पॉजिटिव ही होगी, ये आप हमेशा ध्यान रखना, स्पीड कभी नेगेटिव नहीं होती, कभी स्पीड नेगेटिव नहीं होती, एक्सीलरेशन इसका नेगेटिव होता है, ठीक है ना। स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं होगी दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्यों नहीं होगी? क्योंकि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव ही रहता है, इसलिए स्पीड कभी नेगेटिव नहीं होगी। वो एक्सीलरेशन कम करते हैं ना, इसलिए स्पीड डिक्रीज होती है, नेगेटिव नहीं होती। वो डिक्रीज और नेगेटिव में बहुत फ़र्क है, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं वेलोसिटी की। तो स्पीड आपको I hope पूरा समझ में आया होगा अच्छे से, बेसिक डिफरेंस कर करके आपको बता रहा हूँ हर चीज़। फिर अपन बात करें वेलोसिटी की, तो वेलोसिटी क्या होता है? The rate of change of displacement of a body is called as velocity, ठीक है ना। तो rate of change of displacement, ऊपर क्या था? Rate of change of distance, ठीक है ना। तो rate of change of displacement, अच्छा डिस्प्लेसमेंट कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर है ना, वो पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो कुछ भी हो सकती है। तो इसी तरह जो वेलोसिटी है वो भी पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो हो सकती है, क्योंकि वेलो वेलो मतलब वेलोसिटी डिपेंड किस पे कर रही है? डिस्प्लेसमेंट पे कर रही है ना, है ना। तो यानी वेग किस पे डिपेंड कर रहा है भाई? विस्थापन या फिर विस्थापन पे डिपेंड कर रहा है ना। तो उसी तरह की बात है, यानी वेलोसिटी यानी डिस्प्लेसमेंट, यानी इसको एक्स से डिनोट करते हैं, एक्स इक्वल्स टू, या फिर इसको आप ऐसे भी डिनोट करते हो एस से। अपन इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ेंगे तो उसको डिस्प्लेसमेंट एस से डिफाइन किया हुआ है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। अच्छा displacement upon time, sorry displacement vector, तो ये भी वेक्टर। अच्छा इसका भी यूनिट क्या रहेगा? मीटर पर सेकंड। डिस्प्लेसमेंट भी मीटर में रहता है, यानी डायमेंशन क्या होगा? L one, sorry L one T minus one, ये इसका डायमेंशन हो गया। यानी डायमेंशन सेम है, यूनिट सेम है, बस वेक्टर और स्केलर का फ़र्क है, ठीक है। चलो आगे, अच्छा एक न्यूमेरिकल करते हैं भैया। तो आपको मैंने बताया कि भाई वो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का आपको यहाँ डाउट शायद क्लियर हो जाए, ठीक है। ध्यान से सुनना। क्या लिखा हुआ है? A body moving around a circular path of diameter अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो दोस्त चलो भैया ये बना ली मैंने अट्ठाईस सेंटीमीटर की diameter. Find distance and displacement. अच्छा डिस्टेंस क्या बताया था मैंने कि कोई भी टोटल लेंथ ऑफ पाथ, ठीक है ना। अच्छा पहले काम करते हैं ए के लिए करते हैं, यानी दो साइकिल के लिए। अच्छा डिस्टेंस कैसे निकालेंगे कि भाई यहाँ से यहाँ तक इसकी डायमीटर दे रखी है। अच्छा तो डायमीटर दे रखी है तो अपन बात करते हैं अब अपने इसके साइकिल की, ठीक है ना, कि भैया एक साइकिल के लिए निकालते हैं कितना आता है। अच्छा इसका फॉर्मूला बताओ सबसे पहले तो, कैसे निकालोगे? टू पाई आर से, ठीक है ना। तो two into twenty two by seven into, अच्छा अट्ठाईस का आधा कितना होता है, फोर्टीन लोगे ना, सेवन टू जा चौवालीस दो अट्ठासी, एटी एट सेंटीमीटर, ठीक है ना। सेंटीमीटर में मीटर में ये एटी एट सेंटीमीटर ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। अपन नॉर्मली अपन एग्जांपल के तौर पे लिया है, अगर आप यहाँ मीटर कर दो कोई दिक्कत नहीं, चलो यहाँ पर मीटर कर देता हूँ मैं, ठीक है ना। ये अट्ठासी मीटर, यानी इसने एक साइकिल के लिए अट्ठासी मीटर है, तो दो साइकिल के लिए क्या करोगे, दो से गुणा क्या करोगे, क्या आंसर आएगा नहीं, यहाँ ऊपर लिख रहा हूँ मैं वन, हटाओ इसको, एक साइकिल के लिए कितना आया एट्टी एट, तो दो साइकिल के लिए कितना करोगे, मल्टीप्लाई करोगे ना, तो कितना आएगा वन सेवेंटी सिक्स मीटर, ठीक है ना। दो साइकिल अगर इसने दो बार राउंड काटा इसने, जैसे इनिशियल पॉइंट यहाँ से था, या फिर ऐसा मान लो यहाँ से इसने चक्कर काटा, ये पहला राउंड हुआ एटी एट मीटर का, फिर दूसरा राउंड हुआ इसका वन सेवेंटी सिक्स मीटर का, ठीक है ना। ये अपन ने क्या निकाली वन सेवेंटी सिक्स क्या है अपनी डिस्टेंस। अच्छा डिस्प्लेसमेंट की बात करें, ठीक है ना, तो मैंने आपको क्या बताया था, डिस्प्लेसमेंट ये होता है मिनिमम शॉर्ट पाथ, कब दो पॉइंट के बीच में मिनिमम शॉर्ट पाथ होता है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है ना। अच्छा यहाँ से मैंने चालू किया, ठीक है ना, तो यहाँ से गोल घुमा ये, ठीक है, और ये यहाँ पे आया, तो एक बार क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट इनिशियल से एक साइकिल के लिए जीरो, तो दो साइकिल के लिए भी जीरो, तो दोस्तों इसका डिस्टेंस तो होगा वन सेवेंटी सिक्स, लेकिन डिस्प्लेसमेंट कितना होगा जीरो। मतलब एक्चुअली खुद सोचो ना, आप जहाँ खड़े हो वहीं खड़े हो, या फिर आप डिस्टेंस, मैंने आपको क्या बताया मिनिमम शॉर्ट पाथ इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच में, तो आपका इनिशियल पॉइंट भी इधर आ गया और फाइनल पॉइंट भी इधर आ गया, तो मिनिमम डिस्टेंस कुछ रही क्या, मिनिमम डिस्टेंस रही नहीं, जीरो हो गया ना वो। ये लो सबसे बेस्ट एग्जांपल, आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा यहाँ पे। अच्छा फिर अपन बात करें ढाई साइकिल के लिए, यानी टू एंड हाफ के लिए, तो मिटा दूँ तो मैं आपको ऐसे ही समझा देता हूँ। चलो देखो ये आपके लिए थी दो साइकिल के लिए, ठीक है ना। अपन ये केस यहाँ देखते हैं अब ढाई साइकिल के लिए, तो टोटल एक साइकिल के लिए अट्ठासी आई थी, तो आधे साइकिल के लिए कितनी आएगी, फोर्टी फोर आएगी, यानी one seventy six plus forty four कर दूँ तो आपके लिए ढाई साइकिल के लिए आ जाएगी वो पूरी, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा ये बताओ बताओ, दो सौ बीस होगा कि नहीं होगा, छः चार दस और सात और चार ग्यारह बारह और ये दो, दो सौ बीस मीटर हो गया। ये क्या हो गया, इसकी डिस्टेंस हो गई। अच्छा डिस्प्लेसमेंट की बात करें इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच में, तो आपने देखा एक साइकिल यहाँ से जीरो, दो साइकिल जीरो, अच्छा फिर इसने एक साइकिल यहाँ तक ट्रेवल की, यानी इसका मिनिमम शॉर्ट पाथ कितना हो गया, ये रहा मिनिमम शॉर्ट लाइन, ठीक है ना, यानी इसका डायमीटर हो गया मिनिमम शॉर्ट लाइन। तो डायमीटर कितना था इसका, अट्ठाईस मीटर था ना, समझ गए बात को, I hope समझ में आया होगा आपको ये चीज़, ठीक है ना। तो ये था इसका डिस्प्लेसमेंट।
सबसे बेस्ट तरीका है ये समझने का डिस्प्लेसमेंट और, ठीक है। तो ये आई होप आपको ये समझ में आया होगा अच्छे से, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बीच का फ़र्क, ठीक है। तब अपन आगे चलते हैं। अब अपन बात करेंगे एक्सेलरेशन की, त्वरण। एक्सेलरेशन होता क्या है? Acceleration is the rate of change of velocity, ठीक है ना, विथ रेस्पेक्ट टू टाइम। तो मैंने दोस्तों बड़ी बड़ी बातें कह दी कि भैया कि rate of change of velocity with respect to time, इसका मतलब क्या हुआ? सबसे बेस्ट एग्जांपल है पिकअप ऑफ व्हीकल, ठीक है ना। मैं बात करूं स्पीड एक्सेलरेशन से ही डिपेंड करती है, ठीक है ना। कोई भी स्पीड जो होगी वो एक्सेलरेशन पे ही डिपेंड करेगी, ठीक है ना। पहले एक्सेलरेशन चेंज होगा फिर स्पीड बढ़ेगी, ठीक है ना। तो क्या लिखा है, acceleration is rate of change of velocity. Usually acceleration mean the speed is changing but not always. मैं बात कर रहा हूँ कि अगर acceleration mean the speed is changing but not always, क्या मतलब है इसका कि स्पीड चेंज तो होती रहेगी लेकिन हमेशा चेंज नहीं होगी। हमेशा चेंज कैसे? इसका इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी अगर चेंज नहीं हुई यानी कांस्टेंट रहा तो एक्सेलरेशन, तो इसका कुल मिला के कहने का मतलब क्या हुआ, स्पीड चेंज हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, ठीक है ना। अच्छा, इसने बात करी वेलोसिटी की, तो अपन पहले वेलोसिटी की बात करेंगे। अच्छा, वेलोसिटी जो होती है कैसी क्वांटिटी होती है? वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो वेलोसिटी वेक्टर और तो एक्सेलरेशन कैसा होगा? हम्म, वेलोसिटी वेक्टर है तो एक्सेलरेशन कैसा होगा? वेक्टर ही होगा ना, ठीक है ना। तो ये होता है एक वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है ना। अच्छा, मैं बात करूँ एक्सेलरेशन आया कहाँ से, तो क्या लिखा, rate of change of velocity. तो तो दोस्तों मैंने लिख दिया rate of change of velocity, ठीक है। तो इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं। अच्छा, एक्स को, अच्छा इसको क्या और क्या लिख सकते हो आप, इसको एक और तरीका होता है, मैं v को लिख सकता हूँ ना x बटा टी, v को इस पर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम भी तो होता है वेलोसिटी, तो इसको कैसे लिखोगे, तो इसको लिखोगे t square x upon d t square, ठीक है ना। तो ये तो एक्सेलरेशन हो जाएगा। अच्छा, तो अब, अब अपन जो मेन जो फॉर्मूला होता है ना वही होता है इसका मेन फॉर्मूला एक्सेलरेशन का बेसिकली। तो अच्छा, अब मैं इसकी यूनिट निकालूँ तो क्या आएगा, एक्स की यानी क्या यूनिट होगी, मीटर होगी, डिस्प्लेस डिस्टेंस है ना, कोई भी लेंथ है डिस्टेंस है तो मीटर होगी इसकी। मैं साइड में लिख रहा हूँ, क्या होगी इसकी, मीटर होगी ना, ठीक है। अच्छा, टी स्क्वायर है यानी क्या आएगा, टाइम का स्क्वायर क्या होगा, सेकंड होता है लेकिन सेकंड का स्क्वायर, तो ये होगी इसकी यूनिट मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है ना। अच्छा, बात करें डायमेंशन की, क्या हो जाएगी, एम तो जीरो है ही है, L one T minus two, ठीक है ना, क्योंकि सेकंड स्क्वायर है तो ऊपर जाके माइनस टू हो गया।
अच्छा ये बताओ एक्सेलरेशन क्या हो सकता है? एक्सेलरेशन पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो, तीन हो सकते हैं, यानी ये वेक्टर क्वांटिटी है। ये लो एक्सेलरेशन का आपका कंसेप्ट बिल्कुल सटाक से क्लियर, ठीक है ना। आपको मैंने बता दिया कहाँ से आया एक्सेलरेशन, चेंज इन वेलोसिटी बोलते हैं, acceleration equal to change in velocity. कुछ नहीं करना, सिंपल चीज़ें आपको याद रखनी है। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो आप इसको चेंज करोगे तो क्या आएगा? D square x upon d t square आ गया, ठीक है ना। तो ये फिर सिंपल सी चीज़ है। अच्छा ये आपने बोलो, अब ये बोलो कि ये कैसे आया, तो ये एक्चुअल में इसका वैसे तो फॉर्मूला होता है, तो अपन डिराइव करना पड़ेगा तो उससे आता है। तो आपको कुछ नहीं करना, ये बेसिक फॉर्मूला, इससे आपको जो भी न्यूमेरिकल आएंगे ना बेसिक, वो यहाँ से सॉल्व होंगे आपके, ठीक है ना। तो चलें आगे। अब अच्छा एक्सेलरेशन से बात करने के साथ साथ में एक चीज़ याद है, रिलेटिव वेलोसिटी, ये बहुत ज़रूरी है। वैसे रिलेटिव वेलोसिटी आपको गणित वाला मास्टर अच्छे से पढ़ाता होगा, ठीक है ना, लेकिन मैं बात करूँ रिलेटिव वेलोसिटी में मेरे तरीके से बताना चाहता हूँ ताकि आप कभी लाइफ में नहीं भूले, क्योंकि आप मेरे से फिजिक्स पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या होता है, कुछ नहीं करना, आप दो चीज़ों को देख लो। मैं बात करता हूँ, ये आप बैठे हो ट्रेन में, ठीक है ना, आपका मुंह कहाँ है, इस साइड में आप बैठे हो, ठीक है ना। अब ये फिर आप बात करो, आप एक बस के अंदर बैठे हो, ये रोड जा रही है, आप बस साइड में लगा रखी है आपकी, ठीक है। आप देखते हो कि एक जो बस है वो इस डायरेक्शन में जा रही थी, ठीक है, और एक बस है जो इस डायरेक्शन में जा रही थी, पहले ये वाली बस गई, ठीक है ना। तो अब मैं आपको पहले एक बार डेफिनेशन बता देता हूँ क्या है। If an object A and B move with velocity V and V B relative to one coordinate system along a straight line. तो ये बड़ी बड़ी बातें क्या कहती इसने कि कोई भी ऑब्जेक्ट ए और बी मूव करता है किसी वेलोसिटी we और वी बी से, चलो अपन बात कर दो, आप भी मूव कर रहे हो यहाँ से, आपकी वेलोसिटी we है और इसकी वेलोसिटी वी बी है, ठीक है ना। Relative to one coordinate system along a straight line in same direction और अपोजिट डायरेक्शन भी होता है, ठीक है ना। तो सेम डायरेक्शन में चलिए, सेम डायरेक्शन इन सेंस आप जा रहे हो इस डायरेक्शन में वी ए के साथ, तो दोस्तों ये भी आ रहा है इस डायरेक्शन में वी बी के साथ, ठीक है ना। तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या होता है कि कोई भी वेलोसिटीज़ के बीच में जो डिफरेंस आ जाता है ना, तो उसको रिलेटिव वेलोसिटीज़ कहते हैं। अलग अलग वेलोसिटी है ना वी और वी बी, इसलिए वो वेलोसिटी का डिफरेंस हो गया, इसको आप we are से डिनोट करिए, ठीक है ना। तो अच्छा, तो इस डिफरेंस को कम करने, यानी जब बराबर लाना होता है कि भाई डिफरेंस कम करना है तो क्या करना पड़ेगा, आप देखते हैं। अच्छा मैं सिंपल सी बात करूं, ये चल रहा है तीस मीटर पर, तीस किलोमीटर पर सेक आवर से, ठीक है ना, और ये चल रहा है पंद्रह किलोमीटर पर आवर से। तो दोस्तों स्पीड किसको बढ़ानी पड़ेगी, स्पीड इसी को बढ़ानी पड़ेगी ना कि भाई पीछे वाले वी बी को, या फिर आप ये बात कर लो भाई वी बी को स्पीड बढ़ानी पड़ेगी तो वी ए को स्पीड कम करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो ऐसे भी हो सकता है, कोई समस्या नहीं है। या फिर आप बात करो ये वी बी है, ये वी ए है, भाई आज वी बी तीस किलोमीटर से चल रहा है और वी ए पंद्रह से चल रहा है, तो वी ए को स्पीड बढ़ानी पड़ेगी ना। तो वाली बात है, एक जीरो पॉइंट पे रेफरेंस पॉइंट पे लाने के लिए अपन को रिलेटिव वेलोसिटी अपन यूज़ करते हैं। तो आपको कुछ याद नहीं करना है, आपको एक मस्त चीज़ बता रहा हूँ, आपको हमेशा याद रहेगी रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है ना। तो एक मिनट आपको मैं एक बार बताता हूँ मैं। इसमें क्या है कि एक्चुअल में एक फिक्स पॉइंट ही था रिलेटिव वेलोसिटी का, तो क्या है जिससे कि आप कभी का क्वेश्चन के गलत होने के चांस कम हो जाते हैं। सेम डायरेक्शन में कोई ऑब्जेक्ट होगी तो वो हो जाएगी माइनस, ठीक है ना। मतलब दो ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है ना, तो उनकी रिलेटिव स्पीड तो माइनस ही तो होगी, V B minus V A, ठीक है ना। और अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है ना। अपोजिट डायरेक्शन में कैसे, मान लो ये वी बी है, ठीक है ना, एक मिनट, अपोजिट डायरेक्शन में कैसे है कि ये वी बी है और अपोजिट डायरेक्शन इसके उल्टी आ रही है और ये वी ए है, ठीक है ना। तो वी बी तो आ रही है और इसको एक फिक्स पॉइंट यहाँ पर मिलना है, यानी यहाँ पर ये तो जीरो हो जाएगी, ठीक है ना। मान लो कि ये चल रही है तीस से वी बी, ठीक है ना, और ये इसके अपोजिट आ रही है, तो और ये चल रही है चालीस से मान लो। तो दोस्तों जब इसको जीरो करना रहेगा तो क्या करना रहेगा, नहीं वी बी माइनस और ये इसके अपोजिट आ रही है ना, तो माइनस ऑफ वी ए, ठीक है ना। तो ऐसे हो गई ये, जिसका मतलब इसको मिला के इस पॉइंट को अपन को सेटिस्फाई करना रहता है वी को, ठीक है ना। कैसे, जैसे अपोजिट में तो क्या होगा, मतलब ये वी आ गया और ये वी भी आ गया, अपोजिट में है तो आपको कुछ नहीं करना, सेम प्लस करना है अपोजिट में, ठीक है ना, ठीक है। और, और अगर ये मान लो कि सेम अब सेम डायरेक्शन में ऐसे है तो ये माइनस करना है, बस ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। बाकी कोई फालतू की लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये तो रिलेटिव वेलोसिटी। अच्छा, अब अपन ने इतना कुछ पढ़ लिया तो अब आपको वैसे एक एसेलरेशन के बारे में थोड़ा सा और बता देता हूँ मैं, वो पीछे रह गया था इसके चक्कर में। अच्छा, एसेलरेशन पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या हो रहा है, वेलोसिटी बढ़ रही है। कैसे, आपने क्या लिखा था, ए इक्वल्स टू डी वी बटा डी टी, यानी एसेलरेशन अगर पॉजिटिव, एसेलरेशन बढ़ रहा है तो वेलोसिटी भी बढ़ेगी, कंफर्म चीज़ है। अगर कैसे वो बढ़ेगी ये, जब दोनों सेम डायरेक्शन में, एसेलरेशन और वेलोसिटी, डायरेक्शन डिपेंडेंट है, ध्यान रखना, स्केलर है। जब एसेलरेशन और वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में हो तो एसेलरेशन बढ़ेगा, ठीक है ना। अब मैं बात करूं जब एसेलरेशन नेगेटिव है तो वेलोसिटी भी कम होगी, तो उस चीज़ को कहेंगे अपन रिटार्डेशन, ठीक है ना। तो ये इसकी कुछ बात थी। अच्छा, जब ब्रेक जब ब्रेक लगा देते हैं गाड़ी में तो होता क्या है, पहले क्या हो रहा था, एकदम से एक्सेलरेशन चल रहा था, वेलोसिटी भी बढ़ रही थी, लेकिन जब ब्रेक लगाया ना तो वेलोसिटी तो उसी स्पीड से बढ़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन एक्सेलरेशन एकदम से माइनस हो जाता है। तो दोनों ये, ये वेलोसिटी तो आगे बढ़ रही थी, लेकिन एक्सेलरेशन एकदम से अपन ने भाई कम कर दिया, ब्रेक लगा, एक्सेलरेशन तो मतलब लगभग जीरो ही कर दिया हमने, छोड़ दिया पेडल, ठीक है ना, और ब्रेक दे दिया। तो इस कारण में क्या होता है कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में आ जाते हैं, ठीक है ना, तो उसमें ब्रेकिंग की कंडीशन ही होती है, ठीक है। तो चलिए आगे अपन बात करते हैं मेन ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। क्या है कि कभी-कभी क्वेश्चन ग्राफ से भी खींच लेता है कोई, ठीक है, कि भाई ग्राफ दे दिया, अब आपको ग्राफ पढ़ना ही नहीं आया तो आप कैसे बताओगे भैया कि आपको क्वेश्चन करना है, ऐसे करना है, ठीक है ना। तो आपको ग्राफ पढ़ना बताता हूँ। मैं बात करता हूँ पोजीशन और टाइम कर्व की। पोजीशन यानी डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व कुल मिला के। तो सबसे पहले अपन कंडीशन की बात करते हैं। ये इस कंडीशन को क्या कहेंगे आप कि दोस्तों वाई एक्सिस के अंदर कोई चेंज नहीं आ रहा, सिर्फ एक्स एक्सिस ही बढ़ रही है, मतलब कुल मिला के कांस्टेंट है, ठीक है ना। अच्छा, कोई भी बॉडी कांस्टेंट होती है तो उसका क्या एक्सेलरेशन जीरो, एक मिनट, एक्सेलरेशन जीरो और उसकी वेलोसिटी जीरो, ठीक है, कंफर्म हो गया ये। ये फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं कि भाई कॉन्स्टेंटली चल रही है, मतलब पोजीशन टाइम कर्व है तो क्या होता है, पोजीशन यानी डिस्प्लेसमेंट और ये टाइम। मैं कह रहा हूँ अगर पोजीशन में कोई चेंज ही नहीं आ रहा, ठीक है ना, फिक्स एक सिम कॉन्स्टेंटली चल रही है, यानी ये ऊपर वाला कांस्टेंट हो गया, ठीक है ना। तो कांस्टेंट का कुछ भी आप डिफ्रेंशिएशन करोगे, इंटीग्रेशन करोगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा। सॉरी इंटीग्रेशन तो क्या, डिफ्रेंशिएशन करोगे कांस्टेंट का जीरो ही आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से वेलोसिटी यहाँ से जीरो हो गई। अच्छा, पैरेलल टू टाइम एक्सिस, अगर कोई भी, अच्छा आपने पढ़ा भी होगा कभी भी, गणित पढ़ी होगी आपने दसवीं में, कि कोई भी पैरेलल आ जाता है एक्स एक्सिस के, कोई भी स्लोप, कोई भी कर्व आ जाता है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, तो उसका स्लोप हमेशा जीरो होता है, ठीक है ना। स्लोप पढ़ा तो होगा आपने, स्लोप इक्वल्स टू क्या होता है, X two minus X one, नहीं Y two minus Y one upon X two minus X one, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, वाई बाई एक्स हो जाएगा स्लोप। तो इसका क्या होता है, मतलब वाई की तो वैल्यू, एक्स की तो कोई वैल्यू है नहीं, या फिर एक्स की वैल्यू है तो भी वाई की वैल्यू है नहीं, तो वाई तो कांस्टेंट है, तो स्लोप जीरो होगा इसका, ठीक है ना। तो आपको कैसे मैं बता पा रहा हूँ ये सब मैं ग्राफ देख के बता पा रहा हूँ, ठीक है ना। और किस, अच्छा सबसे पहले क्या पढ़ना है आपको, क्या दे रखा है, जैसे मान लो लेना क्या है, X upon sorry Y upon X, ठीक है ना। जैसे यहाँ वाई के अंदर क्या दे रखी है, डिस्प्लेसमेंट दे रखा है, टाइम दे रखा है। तो सबसे पहले मुझे पता पड़ गया कि इसका ग्राफ है डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का है। फिर मैंने स्लोप देखा, कभी कोई भी पैरेलल टू एक्स एक्सिस होगी तो ये जीरो, इसका कोई स्लोप नहीं निकलेगा, ठीक है ना। और मतलब इसका मतलब ये और क्या पता पड़ता है इससे मुझे ये कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये मुझे पता पड़ा पोजीशन टाइम ग्राफ से ऐसे, ठीक है। फिर मैं बात करूँ ये इस टाइप का ग्राफ, ठीक है ना, यानी ये ये हो गया आपके एक्स, यानी एक्स एक्सिस पे डिस्प्लेसमेंट और ये टाइम। तो दोस्तों अब इसका स्लोप होगा कैसा होगा ये आप बताइए। तो इसका m होगा वो पॉजिटिव होगा। कैसे? X बढ़ रहा है, y बढ़ रहा है, x बढ़ रहा है, y बढ़ रहा है, x बढ़ रहा है, y बढ़ रहा है, यानी कॉन्स्टेंटली स्ट्रेट लाइन, यानी स्ट्रेट कर्व है इसको आप। अच्छा, इसका स्लोप हर जगह पे पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है, यानी वेलोसिटी इसकी कैसी है, कांस्टेंट है, कोई चेंज नहीं आ रहा। ये भी मैं डिस्प्लेसमेंट बढ़ा रहा हूँ किसी टाइम के साथ, displacement upon time, displacement upon time, ठीक है ना, यानी इसको बोलेंगे आप यूनिफॉर्म Motion. ये समझ में आ गया आपको? क्या क्या समझ में आई? तीन तीन इस कर्व को देख के तीन बातें क्या समझ के आई। एक तो यूनिफॉर्म Motion है और राइट साइड में जाएगा वो पॉजिटिव होगा, ठीक है ना, कोई भी स्लोप हो राइट साइड में जाएगा पॉजिटिव होगा, ठीक है, यूनिफॉर्म Motion है और तो ये सब चीज़ें थी, ठीक है ना। तो ये कर्व आपको देखना पहचानना चाहिए। अच्छा, ये तो हो गया पॉजिटिव एम का, मैंने आपको जीरो स्लोप का बता दिया, पॉजिटिव स्लोप का बता दिया, नेगेटिव का बता देता हूँ। मैं बात करूँ अगर ये ये डिस्प्लेसमेंट और टाइम, यहाँ पर y की कुछ वैल्यू थी तो x की वैल्यू मैक्सिमम थी, y की वैल्यू मैक्सिमम तो x की वैल्यू कम से कम थी, सॉरी। फिर y की वैल्यू क्या धीरे धीरे कम होने लगी तो x की वैल्यू बढ़ने लग गई, ठीक है ना, यानी टाइम तो बढ़ रहा था लेकिन डिस्प्लेसमेंट कम हो रहा था, ठीक है ना। तो एक दूसरे के प्लस माइनस रहता है तो ये कैसा होगा, ठीक है ना, एक भी चीज़ माइनस आ गई तो आपको पता है ना नेगेटिव हो जाता है। तो यानी स्लोप का फॉर्मूला क्या बताया था, tan theta equals to y by x. तो y की वैल्यू कम हो रही है, माइनस हो रही है, तो स्लोप कैसा हो गया, माइनस नेगेटिव, ठीक है ना। अच्छा, क्या ये फिक्स पॉइंट है, मतलब फिक्स मतलब स्ट्रेट लाइन है, मतलब कहने का मतलब ये है कि एक्स एक्सिस की वैल्यू जब इंक्रीज हो रही है तो क्या वाई की एक्सिस भी सेम सिमिलरली इंक्रीज हो रही है प्रोपोर्शनली, नहीं हो रही ना, तो ये है नॉन यूनिफॉर्म ग्राफ, ठीक है ना। I hope सबसे बेस्ट है ये, और यही चीज़ें पूछते हैं वहाँ पे आपसे। कुछ नहीं करना है, ग्राफ देखना है कि किसका किसका बीच में ग्राफ है, उसका फॉर्मूला लगाओ और जो वो पूछ रहा है बता दो, और ये तरह के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। तो मैं आपको पोजीशन टाइम ग्राफ के सारे बता चुका हूँ। अच्छा, मैं uniform motion non uniform motion भी क्लियर कर देता हूँ। यूनिफॉर्म Motion क्या होता है? In uniform motion movement of a body is along the straight line with constant speed. Constant हर कुछ भी होता है, कांस्टेंट स्पीड या कांस्टेंट वेलोसिटी से कोई भी चीज़ चलती है ना तो उसको यूनिफॉर्म Motion कहते हैं, ठीक है ना। और नॉन यूनिफॉर्म Motion में क्या होता है, movement of body is along with straight line with variable speed, ठीक है ना, मतलब इसकी स्पीड वेरिएबल हो सकती है, यानी अभी मैं वेरिएबल स्पीड थी ये, ठीक है ना, तो ये यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म ही होता है। अब जैसे देखो ये यूनिफॉर्म Motion है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ है, तो इसका स्लोप कैसा होगा, इसका स्लोप होगा जीरो, इसका स्लोप कैसा होगा, पॉजिटिव, इसका स्लोप कैसा होगा, पॉजिटिव, ठीक है ना। ये सारे पॉजिटिव स्लोप के हैं, एक ज़ीरो को छोड़ के, ठीक है। अच्छा, मैं इसकी बात करूँ तो ये नॉन यूनिफॉर्म Motion हो गया और ये दोनों यूनिफॉर्म Motion हो गए, ठीक है ना। तो डिस्टेंस यानी पहले क्या हो रहा था, टाइम तो बढ़ रहा था और साथ साथ में डिस्टेंस भी बढ़ रही थी, लेकिन एक एक पॉइंट में जाने के बाद क्या हो गया, डिस्टेंस कम हो रही थी, टाइम बढ़ रहा था, ठीक है ना। तो ये यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म के ग्राफ है। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अच्छा, वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? सबसे पहले वेलोसिटी टाइम का मतलब क्या हो गया, यानी डी वी बटा डी टी। इससे अपन को क्या मिलेगा, एक्सेलरेशन मिलेगा ना। तो यानी जब इसमें कुछ भी अपन स्लोप दे रखा होगा, यानी अपन को एक्सेलरेशन का स्लोप दे रखा है। अच्छा, पीछे वाले स्लोप में अपन मराते हैं भाई ये डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम था, तो अपन देख रहे थे ना भैया ये क्या दे रखी है, ये स्लोप वेलोसिटी का दे रखा है, ठीक है ना। तो ये इसलिए अपन को ये दे रखा है स्लोप अब एक्सेलरेशन का, ठीक है ना। अच्छा, क्या दे रखा है, मान लो कि ये कोई वैल्यू दे रखी है, तो इसके अंदर सबसे पहले क्या दे रखी है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, यानी तो इसकी वेलोसिटी भी कांस्टेंट हो गई, ठीक है ना। कांस्टेंट ये भी जीरो लिख सकते हो, कांस्टेंट लिख सकते हो। ये एक यूनिफॉर्म Motion हो गया सबसे पहले तो, ठीक है ना। और क्या होता है वी टी कर्व। अच्छा, इसमें जो वी टी कर्व जो होता है अपन को रिप्रेजेंट करता है चेंज इन एक्सेलरेशन, ये बता दिया आपको मैंने, ठीक है ना। V T curve area represent distance displacement travel. कुल मिला के बस ये बता रहा है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल। मैं आपको पीछे बता चुका हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका कि भाई अब इसका स्लोप तो हो गया जीरो, ठीक है ना। और मैं कह रहा हूँ अगर इसके स्लोप निकालने की बात कर दे आपसे इस तरह का, भले ये वी टी दे रखा है, इसका स्लोप निकालने की बात कर दे तो क्या करना है, tan theta equals to y by x, ये स्लोप का फॉर्मूला। तो ये सब बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो ये वेलोसिटी टाइम की बात हो गई। अच्छा, फिर अपन बात करें एक्सेलरेशन की। एक्सेलरेशन का क्या होता है, ये एक्सेलरेशन अपॉन टाइम, ठीक है ना। तो एक्सेलरेशन टाइम का भी आप निकाल सकते हैं। तुम जैसे मान लो ये, ये हो गया यूनिफॉर्म हो गया ये, ठीक है ना। तो यूनिफॉर्म क्या, सॉरी कांस्टेंट हो गया, ये यूनिफॉर्म हो गया एक्सेलरेशन टाइम, और ये नॉन यूनिफॉर्म हो गया। तो बस इस तरह से और कुछ ज़्यादा फालतू अपन को देखना नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, मैं इसमें एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ में एक बता दूं मैं आपको, कभी कभी क्या अभी एक क्वेश्चन पूछा गया था कि ये, ये किसका ग्राफ है और ये एकदम से ये किसका ग्राफ है, ठीक है ना। तो इसमें क्या हो रहा था, ये वेलोसिटी और ये टाइम। तो वेलोसिटी टाइम आपको क्या बताता है, हम्म हम्म एक्सेलरेशन बताता है ना। अच्छा, तो अब इसमें लिखा हुआ है यहाँ वेलोसिटी बढ़ रही थी और टाइम भी बढ़ रहा था कॉन्स्टेंटली, लेकिन फिर एकदम से वेलोसिटी जीरो हो गई टाइम के साथ। वेलोसिटी टाइम के साथ जीरो कब होती है, जब एक्सेलरेशन और वेलोसिटी बिल्कुल अपोजिट हो जाए ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा था, ये हो गया, फिर वापस बढ़ी, फिर वापस हो गया, फिर वापस बढ़ी, फिर एकदम से जीरो हो गया। यानी किसका ग्राफ था, ये था ब्रेकिंग का, ठीक है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, तो ये सब आपको ग्राफ पढ़ने आने चाहिए, ठीक है ना।
तो ये सब चीज़ें थी। अच्छा मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे ये है वेलोसिटी और ये है टाइम का, एक एक मतलब तीन अपन को दे रखी है, ठीक है ना। तो ये हो गया वी ए, ये वी बी और ये वी सी। अच्छा मुझे ये बताओ, सबसे सबसे ज़्यादा स्पीड या फिर सबसे ज़्यादा एक्सेलरेशन में चेंज किस में आएगा, बताइए बताइए। ऑफ कोर्स वी ए में ही आएगा ना। क्यों? क्योंकि देखो अब ग्राफ पढ़ना आ गया होगा आपको कि वी सी में क्या हो रहा है, एक्स एक्सिस तो इतनी सी थी, वाई एक्सिस पे इतनी, लेकिन एक्स एक्सिस मतलब ज़्यादा ज़्यादा नहीं ले पाई ना, स्लोप ज़्यादा नहीं बना पाई, तो स्लोप ज़्यादा नहीं बना पाई तो उसकी वैल्यू भी ज़्यादा नहीं हो पाई, ठीक है ना। और ए की सबसे ज़्यादा होगी क्योंकि ए का देखो यहाँ पर और यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये सब था एक्सेलरेशन का। जब आगे चलते हैं अपन, एक्सेलरेशन का भी पढ़ लिया, तो एक काम करते हैं अपन एक क्वेश्चन करके देखते हैं, हो सके तो आपको समझ में आ जाए, ठीक है ना। कान खोल के सुन लीजिएगा, अच्छे से मस्त समझाएंगे अपन, बस मौज लीजिए ज़िंदगी के, कुछ नहीं करना, तरीके से पढ़ो। क्या दे रखा है इसने कि change in final velocity between different time interval if initial velocity is five metre per second. कि चेंज इन फाइनल वेलोसिटी पूछ रहा है बिटवीन डिफरेंट टाइम इंटरवल, भाई अलग अलग टाइम इंटरवल दे रखा है, ठीक है ना, तीन टाइम इंटरवल दे रखे हैं, इसके बीच में चेंज इन वेलोसिटी पूछ रहा है, यानी चेंज इन वेलोसिटी क्या होता है, एक्सेलरेशन ही होता है ना। लेकिन अब अपन को पूछ रहा है change in final velocity, find change in final velocity between different time interval. अच्छा तो इसका मुझे पूरा निकालना रहेगा एक्सेलरेशन अपॉन टाइम, यानी इसका पूरे पूरी तरीके से ग्राफ का मतलब निकालना रहेगा फाइनल तक, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक निकालना रहेगा। तो क्या करूँ मैं, पूरा एरिया कैलकुलेट कर लूँ तो अपन को पता पड़ जाएगा ये। अच्छा इनिश इसकी ये इसकी इनिशियल एक्चुअली इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है पाँच मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना, ठीक है। चलें अब आगे। तो देखो अब अपन को ये तो अपन को एक्सेलरेशन दे रखा था, तब इसका पूरा एरिया निकालेंगे क्या होगा। अच्छा ये ट्रायंगल है, सबसे पहले ट्रायंगल का क्या होता है, half into base into height, या फिर मैं इसका डायरेक्ट वैल्यू लिखूँ हाफ इंटू बेस पाँच और हाइट दस, ठीक है ना, ट्वेंटी है ना, सॉरी टेन क्यों ले रहा हूँ मैं, वापस लिखता हूँ मैं, मैं देखूँ क्या बात हो रही है, half into base five into twenty चौक, चले ना, अरे क्या कर रहा हूँ मैं, ये टेन होगा फिफ्टी, ठीक है ना। अच्छा फिर अपन बात करें बीस में ये रेक्टेंगल है, इसका क्या होगा, बीस इंटू पाँच, ठीक है ना। फिर इसका क्या होगा, देखो हाफ इंटू पाँच इंटू बीस, ये वापस फिर वापस दोबारा पचास, तो कितना हो गया, ये हो गया सौ, डेढ़ सौ और दो सौ, ठीक है। अच्छा इसकी इनिशियल वेलोसिटी भी दे रखी थी पाँच मीटर पर सेकेंड, तो इसको भी जोड़ दो, टोटल वेलोसिटी कितनी हो गई, फाइनल वेलोसिटी पूछिए ना, चेंज इन फाइनल वेलोसिटी, तो टोटल वेलोसिटी हो गई दोस्तों इसकी दो सौ पाँच हो गई ना, ठीक है ना। तो ये इसकी हो गई पहले का आंसर, यानी चेंज इन वेलोसिटी। तो आपको समझ में आ गया ना कि भाई अपन को एरिया निकाल के अपन को क्या अपन वेलोसिटी मिल गई आपको, ठीक है ना। तो ये आपको पता पड़ गया टोटल कितनी थी, दो दो सौ पाँच इसकी फाइनल वेलोसिटी। अच्छा अपन को पूछा change in acceleration between different interval of time, तो मतलब क्या डिफरेंट इंटरवल ऑफ टाइम में चेंज इन एक्सेलरेशन पूछा है, ठीक है। मैं बात करूँ जीरो से पाँच के बीच में, अच्छा जीरो से पाँच के बीच में एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या था, v minus u by t, ठीक है ना। तो इसकी देखो एक्सेलरेशन कितना था, फाइनल वेलोसिटी कितनी थी यहाँ पे, इसके हिसाब से ये देखो बीस थी ना, बीस अपॉन जीरो, बीस माइनस और इन इनिशियल कितनी थी, जीरो थी, जीरो अपॉन और टाइम कितना था पाँच, तो कितनी आई है चार मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। मतलब ये आपको ये ट्रेस करना है, ये ग्राफ ट्रेस करना है बस। अच्छा फिर इस पाँच और दस के बीच की बात करूँ तो यहाँ पर कोई चेंज नहीं आ रहा था, कॉन्स्टेंटली चल रहा था, यानी कोई एक्सेलरेशन में चेंज नहीं आ रहा, एक्सेलरेशन जीरो था, ठीक है ना। फिर मैं बात करूँ आपके थर्ड पॉइंट, एक मिनट देखता हूँ मैं, थर्ड पॉइंट की बात करूँ फिर आपके मैं दस से पंद्रह, तो सेम वही रहेगा, लेकिन अब क्या फ़र्क रहेगा ये देखो, यहाँ पर कुछ एक्सेलरेशन या फिर कोई भी वेलोसिटी, मतलब क्या थी फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई, पहले देखो यहाँ पर आके फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई ना, यानी यहाँ पर जीरो हो गया सब, ठीक है। और इनिशियल वेलोसिटी यहाँ क्या थी ट्वेंटी, देखो ट्वेंटी थी ना ये, ये ट्वेंटी, ठीक है ना। तो क्या रहेगा zero minus twenty upon five, दस और दस माइनस पाँच कितना होता है, पाँच ही होता है ना, पंद्रह माइनस दस। तो अब क्या होगा, ये माइनस ट्वेंटी यानी ये आ गया माइनस का फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी ये क्या हो रहा है, रिटार्डेशन हो रहा है, ये माइनस में आ रही है ये चीज़, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर आके रुक गया, यानी ये डी एसेलरेशन हो रहा है ये, तो ये ऐसे इस तरह से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन अपन को करने रहेंगे वहाँ पे।
तो अपना सबसे तगड़ा टॉपिक होता है, सबसे खतरनाक टॉपिक, और वो होता है MOTION. इससे अंदर क्या होता है, बेसिक चीज़ें वही है। अब देखो पहला फॉर्मूला है v equals to U plus A T, v minus U upon T equals to A, ये फॉर्मूला आ गया ये लो पहले से। तो एक्चुअल में क्या तीन इक्वेशंस दी थी MOTION की, तो उसके अंदर क्या हुआ था कि जो भी मतलब डायरेक्शन डिपेंडेंट थी। अच्छा यू क्या होता है, इनिशियल वेलोसिटी, मतलब शुरुआत में कोई वेलोसिटी होती है, ठीक है ना, तो उसको इनिशियल वेलोसिटी कहते हैं। और v होता है फाइनल वेलोसिटी, ठीक है ना। और इसमें s जो है देखो ये डिस्प्लेसमेंट से डिनोट करते हैं, मैंने कहा था आपको, ये एक्सेलरेशन हो जाएगा और टी टाइम हो जाएगा। तो ये को तीन इक्वेशन है, इससे आपके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा तो क्या कभी कभी आ जाते हैं, ठीक है ना। तो इसके मेरे हिसाब से फॉर्मूला कैसे आए वो मैं डिराइव करने की ज़रूरत तो नहीं है, ठीक है ना। आप कहोगे तो मैं कर दूंगा, आप मुझे कमेंट दे देना कि भाई मुझे फॉर्मूला डिराइव करके बताओ आप तो कहाँ से आया, ठीक है। अब वैसे क्वेश्चन एग्जाम में कोई नहीं पूछेगा, लेकिन आप फिर भी क्या चीज़ पकड़ के बैठोगे करना है तो मुझे बता देना, मैं बता दूंगा डिराइव करके भी, ठीक है। अच्छा मैं आपको तीन तीन मेन मेन पॉइंट बता रहा हूँ, ठीक है ना। क्वेश्चन किस तरह से पूछते हैं कभी कभी, कैसे पूछ लिया कि अगर कोई चीज़ की एक्सेलरेशन जीरो है तो किसका मतलब क्या हुआ, body moving with constant velocity, यानी v कांस्टेंट है, v कांस्टेंट है, ठीक है ना। फिर मैं पूछता हूँ अगर u जीरो है तो बॉडी कहीं से स्टार्ट हो रही है, ठीक है ना, और v जीरो मतलब बॉडी स्टॉप ब्रेकिंग, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें थी अपने MOTION की। अच्छा एक क्वेश्चन कर लेते हैं, क्या लिखा है, when a body uniformly accelerated from 1836 और टाइम दे रखा 5, ठीक है ना। तो क्या क्या पूछा है, एक्सेलरेशन है, निकाल सकते हो, equals to v minus U by T, ठीक है ना। 1836 तो ये कितना हो गई u और ये हो गई v, 36 माइनस, एक मिनट, अपन क्या गलती ये कर रहे थे कि ये जो चीज़ है ना, ये इसको अपन को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है, क्योंकि अपन क्या बेसिक चीज़ है, टाइम जो है सेकंड में दे रखा था, या तो आप एक काम करो टाइम को मिनट में कर लो, आवर में कर लो सॉरी, ठीक है ना, या तो टाइम को आवर में कर लो या फिर आप इसको उसमें चेंज करो। तो मेरे हिसाब से इसको उसमें चेंज करना बहुत आसान रहेगा। तो किलोमीटर को मीटर में करना है, यानी किलोमीटर को मीटर में करना है, यानी पाँच बटे अठारह, तो ये कट गया तो कितना बचा पाँच, और ये बचा यानी, और फिर बचा ये, इसको भी छोटे में करना है यानी छत्तीस इंटू पाँच बटे अठारह टू दस, ये यानी ये कितना था, यू कितना आ गया पाँच और वी आ गया दस, ठीक है ना। मैं वापस हटा रहा हूँ इसको, लिख लिया आपने, यू आया पाँच, वी आया दस, ठीक है ना। अब देखो A equals to V minus U by T, simple सी चीज़ है, दस माइनस पाँच अपॉन पाँच यानी पाँच बटे पाँच कितना होता है, एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का आया, ठीक है ना। ये तो आ गया इसका एक्सेलरेशन। अच्छा फिर पूछा डिस्टेंस ट्रेवल, तो अपन क्या बोला, अपन को एक्सेलरेशन पता पड़ गया एक मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, ठीक है ना। यू पता है कितना था, पाँच था ना, पाँच मीटर पर सेकंड। वी पता है छत्तीस, सॉरी दस मीटर पर सेकंड, और अपन को टी पता है पाँच सेकंड। तो क्या अपन इसे डिस्टेंस नहीं निकाल सकते हैं? तो एक्चुअल में कुल मिला के डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट अपन को थोड़ा एडजस्ट करना पड़ता है कभी कभी। तो डिस्टेंस यानी ये निकालने को बोल रहा है ये, यानी U T plus half A T square. U कितना दे रखा है पाँच, टाइम कितना दे रखा है पाँच, प्लस हाफ एक्सेलरेशन कितना निकाला अपन ने एक, और टी कितना दे रखा था वापस पाँच का स्क्वायर यानी पच्चीस। ये पच्चीस प्लस ये पच्चीस का आधा कितना हो गया, मतलब लगभग साढ़े बारह, ठीक है ना। यानी पच्चीस प्लस साढ़े बारह मैं हटा यहाँ लिख रहा हूँ, पच्चीस प्लस साढ़े बारह कितना हो गया, सैंतीस पॉइंट पाँच मीटर। यानी इसने टोटल जो डिस्टेंस ट्रेवल की वो सैंतीस पॉइंट पाँच डिस्टेंस ट्रेवल की है। तो ये इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो अब देखो मैंने क्या गलती की आपने देखा ना, ये एक्चुअल में गलती जानबूझ के की गई थी, ठीक है ना। कि भैया अब देखो अपन क्या नोटिस, अब आपके मैं भी नोट नहीं करते, कभी कभी हो जाता है, तो यही गलती अपन को नहीं करनी एग्जाम में। और यहाँ से आप इस गलती से सबक ले लीजिएगा। ये वैल्यू जो भी अपने बेसिक जो यूनिट होती है वो हमेशा अपन को देखनी रहती है, बाकी बिल्कुल सिंपल इन तीन इक्वेशन से क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों एक और क्वेश्चन अगर आप चाहो तो आपके समक्ष हाजिर है, कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Car apply brake at point B, find distance travel up to stop. बोल रहा है कि यहाँ पर इसने ब्रेक अप्लाई कर दिया और यहाँ से डिस्टेंस, यहाँ तक इसने डिस्टेंस ट्रेवल कितनी की। तो अपन को क्या दे रखा है सबसे पहले वेलोसिटी दे रखी थी, ठीक है ना, पहले कितनी थी, इनिशियल कितनी है यहाँ पे, यहाँ पर तो इनिशियल की नहीं जाएगी ना, यहाँ तो स्टॉप हो गई, यानी वी हो गई जीरो, ठीक है ना, और यू कितनी हो गई बीस, ठीक है। अच्छा टाइम कितना दे रखा था, दस माइनस पाँच, पाँच सेकेंड हो जाएगा। सिंपल सी चीज़ है, निकालो। पहले एक्सेलरेशन निकालना पड़ेगा ना, तभी आप वो एस निकाल सकते हो, डिस्टेंस। तो एक्सेलरेशन के लिए क्या हो जाएगा आपको, एक्सेलरेशन तो निकाल लिया आपने, क्या हो जाएगा v minus u by t equals to, भाई उसके लिए एक्सेलरेशन तो चाहिएगा ना आपको, s equals to u t plus half a t फिर स्क्वायर, ठीक है ना। तो फिर आपके पास टाइम है, वेलोसिटी है, लेकिन आपके पास वो नहीं है ना एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन निकाल रहे हैं अपन पहले। तो v क्या था, जीरो हो गया था ना भाई, यहाँ के v zero हो गया था, माइनस यू कितना है ट्वेंटी अपॉन टी, यानी कितना आया एक्सेलरेशन आया आपका माइनस का फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। चलिए आगे रफ कर दूं इसको मैं, फॉर्मूला लिखो U T plus half A T square distance travel, ठीक है। यू कितना था आपका ट्वेंटी, टाइम कितना था पाँच, हाँ हाफ, अच्छा एक्सेलरेशन कितना आया था माइनस का चार, टी कितना आया पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ये कितना हो गया माइनस दो, यानी ये कितना हुआ, ये था सौ। अच्छा ये माइनस क्यों लिया, क्योंकि माइनस अपने एक्सेलरेशन रिटार्डेशन हो रहा था, ठीक है ना। ये देखो, ये अगर ऐसे भी देखोगे ना तो ये माइनस आ रहा है, नेगेटिव स्लोप है, इसलिए अपन ने लिया, ठीक है ना। माइनस का फिफ्टी, टू ट्वेंटी फाइव फिफ्टी, तो टोटल डिस्टेंस जो ट्रैवल की थी कितनी हुई थी हंड्रेड मीटर, ठीक है ना, सॉरी फिफ्टी मीटर, ये क्या लिख दिया, तो डिस्टेंस हुई थी वो हो गई फिफ्टी मीटर, ठीक है ना। तो दोस्तों ये सब अपन ने पढ़ा है आज, और आई होप आपको graph, speed, distance, velocity, acceleration, uniform speed, rigid body, बहुत सी टर्म बहुत अच्छे तरीके से समझाई आपको। तो आई होप आपको ये सब चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ इस वीडियो को like and comment and subscribe ज़रूर करें, ठीक है ना। तो यह था एंड इस वीडियो का। आप सब अच्छे रहें इस वायरस के अंदर, क्या है कि अभी बहुत बीमारी वगैरह बढ़ रही है, तो प्लीज़ घर में रहें और सेफ और सुरक्षित रहें। और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, और आपको इसका लिंक टेलीग्राम के अंदर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। God bless you all.